अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी गोवन स्टाइल में rawa fry silver fish की रेसिपी। इसे गोवन लैंग्वेज में वेलियो भी कहा जाता है। तो फिर चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने फ़िश को यहाँ पे अच्छे से क्लीन करके वॉश कर लिया था। तो इसमें मैं ऐड करूँगी नमक, हाफ़ टी स्पून नमक ऐड किया है मैंने, वन टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, टू टीस्पून मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून हल्दी और एक नींबू का जूस ऐड किया है। इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद हम फ़िश को अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसालों के साथ। तो जब ये मिक्स हो जाए तो हम इसे हाफ़ एन आवर के लिए मैरिनेट होने के लिए साइड में रख देंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं अच्छे से मैरिनेट हो गया है। तो अभी मैंने यहाँ पे लिया है रवा यानी कि सूजी। एक एक करके सारी फ़िश को मैं इस सूजी में कवर कर लूँगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक एक करके इस तरह से आपको सारी फ़िश जो है इसमें कवर कर लेना है। तो आप यहाँ देख सकते हैं सारी फ़िश मैंने रेडी कर ली है। और अभी दूसरी तरफ से मैंने एक पैन में अराउंड फोर टेबल स्पून तेल गरम किया है। जैसे ही तेल गरम हो गया मैं एक एक करके सारी फ़िश को इसमें ऐड कर दूँगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से मैंने सारी फ़िश को इसमें ऐड कर लिया है। और फ़िश ऐड करने के बाद हम इसे स्लो फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए फ्राई करेंगे एक तरफ से। जब ये एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाए तो हम इसे दूसरी तरफ भी टर्न कर लेंगे और दूसरी तरफ भी हम इसे पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से आपको दोनों तरफ टर्न करके इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है जब तक फ़िश जो है अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो आप यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे से फ़िश क्रिस्पी हो गई है, दोनों साइड से अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो ये बिल्कुल रेडी हो गई है सर्व करने के लिए। आप मेरी ये रेसिपी फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करना और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना। अल्लाह हाफिज़।